Hello to all. Please subscribe the channel and press the bell icon for more video updates. Today is 12 July or 2020 and it's a Sunday today. So let's start the analysis of today's newspaper. आज चलिए एनालिसिस शुरू करने से पहले कुछ कमेंट आप क्या कहते हैं क्वेश्चन के जवाब कमेंट सेक्शन बताएं। जैसे कल दो लोगों ने बताया, हमें बहुत अच्छा लगा कि लोगों ने क्वेश्चन का जवाब दिया और सब लोग हर क्वेश्चन का जवाब दें, तीनों क्वेश्चन का जवाब दें, हमें अच्छा लगेगा कोई ऐसा बताता है तो। पहला क्वेश्चन जो है आज के लिए वो है, पहला है डब्ल्यू एच ओ कब फाउंड किया गया था, डब्ल्यू एच ओ की फाउंडेशन कब रखी गई, किस ईयर में रखी गई है। दूसरा क्वेश्चन आता है A A S I archaeological survey of India कब फाउंड किया गया है। आप इन दोनों क्वेश्चन का जवाब कम क्या कहते हैं एनालिसिस में पा लेंगे, कब इन दोनों की फाउंडेशन रखी गई है। आप कमेंट सेक्शन बताएं कि आपकी डब्ल्यू एच ओ कब फाउंड किया गया था, क्या कहते हैं अभी बताएं, शुरू में शुरुआत में ही बता दें, और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी कब फाउंड किया गया था। तीसरा क्वेश्चन आता है जो आसाम का कील, आसाम का जो है कील बैक स्नेक है, जो क्या कहते हैं सांप है, आसाम कील बैक स्नैक, वो सांप वो क्या कहते हैं वो किस ईयर में उसकी डिस्कवरी हुई थी। ये तीन क्वेश्चन का जवाब आप कमेंट सेक्शन में बताएं। इन तीनों क्वेश्चन का जवाब आपको एनालिसिस में मिल जाएगा। चलिए आज के एनालिसिस शुरू करते हैं। पहला आता है BJP offering M L S twenty five crore to topple Rajasthan government Gehlot. ऐसा सीएम का है, वो राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत का कहना है कि बीजेपी क्या कहते हैं वहाँ उनके एमएलए को 25 करोड़ दे रही है, क्या कहते हैं राजस्थान गवर्नमेंट को गिराने के लिए, कि वहाँ उनकी गवर्नमेंट गिर जाए और क्या कहते हैं बीजेपी फिर वहाँ गवर्नमेंट बना ले, ऐसा उनका कहना है। तो क्या कहते हैं ये आता है कि इसमें ये कंटेस्ट आता है एंटी डिफेक्शन लॉ में। चलिए देख लेते हैं हम लोग एंटी डिफेक्शन लॉ को। Anti defection law, anti defection law क्या है? ये एंटी डिफेक्शन लॉ, ये tenth schedule of the constitution properly known as anti defection law was resulted by the fifty second amendment 1985। ये कहते हैं फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था 1985 में, उसके बाद इसे लाया गया था। ये tenth schedule of the constitution के अंदर आता है। The ground for disqualification are meant, ये आर्टिकल जो डिस्क्वालिफिकेशन होता है किसी भी चीज़ का, क्या कहते हैं गवर्नमेंट का, कि वहाँ पे वो गवर्नमेंट नहीं बना सकती, वो आर्टिकल 102 और 2 और 191 2 के अंडर आता है ये disqualification. When an elected member voluntarily give up his uh, membership of the political party, if he votes or abstains from a voting in such a house contrary to any direction. कहते हैं जैसे किसी और पार्टी के लोगों को ब्राइब करके या गलत तरह से पैसे दे के या खरीद लिया जाता है, तो ये एंटी डिफेक्शन लॉ के अंदर आता है। Exception under the law, exception क्या क्या है कि any person elected as a member As a speaker or chairman could resign from his party and rejoin the party if he demitted that post. कि अगर कोई भी पर्सन स्पीकर या चेयरमैन बनता है तो वो पार्टी से रिजाइन कर सकता है और फिर से पार्टी रिजॉइन कर सकता है उसी पोस्ट पे जिस पे पोस्ट पे वो था। दूसरा आता है a party could be merger with at least two third of its party legislative for the vote for the merger. कि अगर कोई भी पार्टी दूसरी पार्टी के साथ तभी मर्ज कर सकती है जब उसके टू थर्ड मेंबर इसके लिए क्या कहते हैं तैयार हों और कहते हैं मान जाए। The law initially permitted splitting of party but now has been outlawed. कि पहले क्या कहते हैं इस लॉ में ये भी आता था कि पार्टी स्प्लिट हो जाती थी, वो भी इसी अंडर, इसी लॉ के अंडर आता था। Decision of the presiding officer subject to judicial review. इसमें ये भी होता है कि जो प्रेसिडिंग ऑफिसर का होता है वो डिसीजन वही क्या कहते हैं जुडिशियल रिव्यू के अंदर आता है। पहले ऐसा नहीं था। पहले इससे पहले 1992 सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन था उससे पहले प्रेसिडिंग ऑफिसर जो होता था उसका प्रेसिडिंग ऑफिसर का क्या कहते हैं अंदर नहीं आता था जुडिशियल रिव्यू के, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के 1992 डिसीजन के बाद क्या कहते हैं ये सुप्रीम कोर्ट के 1992 डिसीजन के बाद ये क्या कहते हैं जुडिशियल रिव्यू के अंदर आने लगा। चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं। दूसरी न्यूज़ आती है NIA detains two gold smuggling case suspects. कि एनआईए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है उसने दो गोल्ड स्मगलिंग केस सस्पेक्ट्स को, ये इसका इस न्यूज़ का कंटेक्स्ट हमारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है एनआईए। चलिए एनआईए को देखते हैं। भूल गए क्या कहते हैं, आप हमारे Telegram channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्वेश्चन आर टू फोर सेवन या डिस्क्रिप्शन पे दी हुई लिंक से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। एनआईए एनआईए एक नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है जो क्या कहते हैं नेशनल इन्वेस्टिगेशन क्या कहते हैं एजेंसी एक्ट 2008 के द्वारा इसे लाया गया था। क्या कहते हैं ये एक सेंट्रल एजेंसी है जो देखती है sovereignty and security and integrity of India. क्या कहते हैं वर्क करती है एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ के, अगर कोई दिक्कत आ रही उस तरफ से। ये स्मगलिंग देखती है जो हाई क्वालिटी काउंटरफीट होता है इंडियन करेंसी का स्मगलिंग होती है उस पर भी ये अपना वर्क करती है, उसके खिलाफ कि लोग कौन कौन कर रहे हैं उनका भी वर्क ये देखती है। ये कहते हैं ये इसका ऑब्जेक्टिव है टेरर को ख़त्म करना। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। क्या कहते हैं एनआईए का नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? एन न्यू दिल्ली में। कहते हैं इसके और भी ब्रांचेस है जैसे हैदराबाद, गुवाहाटी, कोची, लखनऊ, मुंबई, कोलकाता, रायपुर, जम्मू, यहाँ यहाँ इसका क्या कहते हैं ब्रांचेस है, और भी कई ब्रांचेस हैं इसके। NIA amendment bill was pass by the parliament amending the original act of 2008। क्या कहते हैं एनआईए का अमेंडमेंट बिल पास हुआ है 2019 में पिछले साल, जो इसका पिछला जो ओरिजिनल एक्ट था वो 2008 में आया था। क्या कहते हैं अब इसमें क्या कहते हैं जुड़ गया है ह्यूमन ट्रैफिकिंग जुड़ गया है, offences of related to counterfeit currency of bank notes, manufacture of related of prohibited arms, cyber terrorism, offences under the explosive substance, ये सब इसमें अब जुड़ गया है।
इसके लिए एक स्पेशल कोर्ट होती है जो एनआईए का डिसीजन लेती है, वर्क करती है, उसके लिए एक स्पेशल कोर्ट बनाई जाती है। The central government on for the trial of schedule officer consider one or more special, ये सेक्शन वन वन सेक्शन इलेवन और section two twenty two of N I A act दो हज़ार आठ के द्वारा एक स्पेशल कोर्ट बनाया जाता है एनआईए के लिए, जिस पर वो पहले अपना डिसीजन क्या कहते हैं अपना वो रिपोर्ट बताती है, उसके बाद वहाँ से क्या कहते हैं ये डायरेक्ट फिर एक कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के द्वारा ये स्पेशल कोर्ट बनाई जाती है। Where any question arises as to the jurisdiction of any special court, it shall be deferred to the central government decision in the matter shall be final. कि अगर कोई दिक्कत होती है स्पेशल कोर्ट में तो क्या कहते हैं कोई डिसीजन क्या कहते हैं उसमें दिक्कत आ रही लेने में, तो फिर वो सेंट्रल गवर्नमेंट उस पर डिसीजन लेती है और वही डिसीजन फाइनल होता है। अब आता है UGC to take UGC to take action if states cancel exams. ऐसा यूजीसी का कहना है कि अगर स्टेट जो स्टेट गवर्नमेंट्स है अगर वो अपने यहाँ की क्या कहते हैं एग्ज़ाम कैंसिल करती है तो फिर उस पर यूजीसी एक्शन लेगा। इसमें इंपॉर्टेंट आता है यूजीसी, लेकिन ये ऐसा उन्होंने क्यों कहा है कि यूजीसी कैसे एक्शन ले सकता है। उन्होंने का कहना है कि as per the UGC act, UGC act के तहत कहते हैं जो स्कूल एजुकेशन होती है वो स्टेट लिस्ट के अंदर आती है। स्कूल एजुकेशन में कहते हैं स्टेट गवर्नमेंट अपना डिसीजन दे सकती है कि उनके एग्ज़ाम होने हैं कि नहीं होने, तो उस पर क्या कहते हैं अपना डिसीजन दे सकती है। लेकिन जो हायर एजुकेशन है वो कंकरेंट लिस्ट में आती है, उस पर डिसीजन कहते हैं स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों दे सकती है और दोनों का डिसीजन देखा जाएगा, और अगर क्लैश हो दोनों में तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का डिसीजन माना जाता है। ऐसा कंकरेंट लिस्ट का मतलब होता है। इसमें वही लिखा है कि यूजीसी और ए ए आई सी टी ई जो है All India Council for Technical Education, वो क्या कहते हैं देखेगी, क्या कहते हैं इस हायर एजुकेशन पे जो है उस पर वो देखेगी, ऐसा उनका कहना है यूजीसी का। यूजीसी और ए आई सी टी ई मिल के उस पर डिसीजन लेंगी, स्टेट गवर्नमेंट इस पर डिसीजन नहीं दे सकती कि फाइनल एग्ज़ाम होने चाहिए कि बाकी के एग्ज़ाम होने चाहिए, जो क्या कहते हैं कॉलेजेस एग्ज़ाम पेंडिंग चल रहे हैं वो होने चाहिए कि नहीं, उस पर सेंट्रल गवर्नमेंट यूजीसी एक्ट अपना दे सकती है। इस पर यह बात की गई। अब आता है university grants commission. University grants commission एक स्टैचुरी बॉडी है जो 1956 में बनाई गई थी कोऑर्डिनेशन, डिटर्मिनेशन और maintenance of standards of higher education को बनाने के लिए। ये उस वक्त 1946 में तीन यूनिवर्सिटी थी, उस वक्त ये क्या कहते हैं बनाया गया था यूजीसी को उस तीन यूनिवर्सिटी के लिए देखने के लिए। फिर 1947 में क्या कहते हैं इसे बढ़ाया गया और जितनी यूनिवर्सिटी थी उस वक्त ही सबके लिए इसमें जोड़ा गया। फिर इंडिपेंडेंस के बाद एस राधाकृष्णन की चेयरमैनशिप में एक कमेटी बनाई गई जो क्या कहते हैं देख रही थी जो यूनाइटेड किंगडम का यूजीसी था, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, उसके तहत उसके तर्ज पर उसके जैसा क्या कहते हैं यहाँ का इंडिया का यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन बनाने की बात हुई थी 1948 में। फिर 1956 में इसे बनाया गया और इसके कहते हैं इस्टेब्लिश किया गया 1956 में नवंबर में एक एक्ट पास हुआ पार्लियामेंट में और इसे स्टैचुरी बॉडी बना दिया गया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का।
इसके फंक्शन है, ये रिकॉग्निशन देती है हर यूनिवर्सिटी जो इंडिया में है, ये ग्रांट्स प्रोवाइड करती है यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस को, ये क्या कहते हैं स्कॉलरशिप फेलोशिप प्रोवाइड करती है बेनिफिशरीज को, ज़रूरतमंद लोगों को, और क्या कहते हैं ये देखती है कि उसकी गाइडलाइंस और जो रेगुलेशंस है वो फॉलो हो रहे हैं यूनिवर्सिटीज़ में कि नहीं। अब नेक्स्ट न्यूज़ आती है रीओपन मॉन्यूमेंट्स सी लो फुटफॉल। ऐसा देखा गया है जहाँ पे लगभग दस हज़ार लोग लॉकडाउन से पहले रोज़ आते थे, वो अब वहाँ पे सौ विजिटर, मैक्सिमम सौ विजिटर रोज़ आ रहे हैं, ऐसा क्या कहते हैं लोग इसमें बताया गया है। इसमें बताया गया है कि क्या कहते हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बताया है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने कि जहाँ पे पाँच हज़ार से दस हज़ार लोग डेली आते थे वहाँ पे अब मैक्सिमम सौ विजिटर आ रहे हैं। इस कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक के कारण ऐसा हुआ है, ऐसा उनका कहना है। चलिए देख लेते हैं ए एस आई को, इसमें इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। चलिए ए एस आई को देख लेते हैं, archaeological survey of India. Archaeological survey of India ये एक क्या कहते हैं एक प्रीमियर ऑर्गेनाइजेशन है जो देखता है आर्किल क्या कहते हैं archaeological research, scientific analysis, excavation of archaeological sites, क्या कहते हैं conservation preservation of protected monuments को देखता है ये सब। ये इट इज़ क्या कहते हैं ये department of culture ministry of culture के अंदर आता है। इसे बनाया गया था 1861 में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। ये जो इसके डायरेक्टर जनरल, पहले डायरेक्टर जनरल इसके अलेक्जेंडर कनिंघम थे, 1861 में इसे बनाया गया था। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आती है relocate LG Polymers plant say committee. Committee का कहना है कि क्या कहते हैं एल जी पॉलीमर जो इंसिडेंट हुआ इस साल, जिसमें क्या कहते हैं कई लोग मारे गए और कई लोग क्या कहते हैं स्टेरिन गैस जिसमें लीक हो गई थी, उसके कारण क्या कहते हैं लोगों में दिक्कत है, लोग मर गए, लोग बेहोश हो गए उस समय, तो उसके बारे में इसमें बताया गया। इसमें कहा गया है कि इस एल जी पॉलीमर प्लांट को फिर से क्या कहते हैं जिसमें बारह लोग मरे थे और पाँच सौ अस्सी लोग लगभग हॉस्पिटलाइज हुए थे, इसको फिर से बनाना होगा। लेकिन इस बार कहते हैं इसे जो स्टेप वो सेटअप होगा इसका, वो ये कहते हैं जहाँ पे लोग रहते हैं वहाँ पे स्टेब्लिशमेंट इसका नहीं होना चाहिए, इसका वहाँ उन लोगों के जहाँ लोग से दूर बनना चाहिए, जिससे अगर इन फ्यूचर अगर कभी गैस लीक हो तो किसी ह्यूमन हैबिटेशन को दिक्कत ना हो, ह्यूमन कहते हैं लोगों को दिक्कत ना हो, लोग इतने लोग मरे ना, ना इतने लोगों को कहते हैं बेहोश हो, दिक्कत हो, तो इसलिए ऐसा बनाया जाना। इसमें यह भी बताया गया जो ये केमिकल फैक्ट्री है ये category A of hazardous industries के अंदर आती है। ये कहते हैं इस आप कमेंट सेक्शन बताएं ये कैटेगरी किस बेस पे डिवाइड हुई होती है। ये कमेंट सेक्शन बताएं कि जो कैटेगरी ए है, कैटेगरी बी है, कुछ आप कैटेगरी ए के और कोई इंडस्ट्री का नाम बताएं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। कल हम इस पर आगे डिस्कस करेंगे। चलिए आगे की न्यूज़ देखते हैं। अब न्यूज़ आती है पद्म पद्मनाभ स्वामी टेम्पल जो है केस रूलिंग टुमारो। जो पद्मनाभ स्वामी टेम्पल है, पद्मनाभ स्वामी क्या कहते हैं वो सबसे one of the richest temple है, क्या कहते हैं पूरे वर्ल्ड का। और ऐसा माना जाता है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा ही रिच वो क्या कहते हैं गोल्ड है वहाँ पे, ऐसा माना जाता है। और सबसे ज़्यादा रिचेस्ट टेम्पल है वन ऑफ द वर्ल्ड का। तो इसमें इस, इसमें यही बताया गया है कि सुप्रीम कोर्ट कल डिसीजन देखी कि जो टेम्पल का मैनेज वो क्या कहते हैं एसेट्स हैं, जो मैनेज एसेट्स हैं टेम्पल के, वो कौन किसके ऊपर हैं, ये कौन उनको यूज़ कर सकता है। तो ये डिसीजन इसके ऊपर है कि कहते हैं कि स्टेट गवर्नमेंट डिसीजन लेगी उसके ऊपर कि जो अर्स्टवाइल रॉयल ट्रावनकोर फैमिली है, जो सालों से पुराने अपने पूर्वजों से जो ट्रावनकोर फैमिली है, जो लोग इस टेम्पल को देखते थे शुरुआत से, जब डायनेस्टियाँ थी तो उस वक्त ये लोग रहते थे और उस वक्त डिसीजन देते थे। देख, देखना है कि ये किसके अंडर आती है, कि कौन इस पर किसका हक होता है, इस पर वही बात की गई है। इसमें यह भी कहा गया है, क्या कहते हैं कि ये किसके अंडर आएगी, कि ये पब्लिक यूज़ के लिए होगी कि नहीं, पब्लिक वहाँ पे जा पाएगी कि नहीं, तो इस पर भी डिसीज़न होगा कल। क्या कहते हैं जैसे हमने देखा कि पहले सालों से इसमें डिसीजन चल रहा है, इसकी पहली जजमेंट हुई थी, इसकी जजमेंट पिटीशन चैलेंजिंग है 2011 decision of the Kerala high court. ये एक पिटीशन फाइल हुई थी, इसके क्या कहते हैं जो 2011 में केरला हाई कोर्ट में एक क्या कहते हैं एक डिसीजन हुआ था, उसके बाद एक हाई क्या कहते हैं सुप्रीम कोर्ट में एक डिसीजन क्या कहते हैं एक पिटीशन फाइल हुई, उस डिसीजन के अगेंस्ट में ट्रावनकोर फैमिली ने क्या क्या कहते हैं ये ट्रावनकोर फैमिली के अंदर आना चाहिए, उनको देना चाहिए इसका। तो अब देखना है कि किसके अंदर ये आता है। ED seeks info on cases against Dubey. Enforcement director ने कहा है कि वो देखेंगे, पूरा इन्फॉर्मेशन लेके एक रिपोर्ट बनाएगी जो देखेगी जो दुबे के अंदर केसेस आ रहे हैं, जो दुबे के ऊपर केस लगे हैं वो किस तरह के हैं और किस कौन कौन से केस उसके ऊपर थे, ऐसे इसमें कहा गया है। पूरे में यही बताया गया है कि the enforcement directorate has sought from the Uttar Pradesh police detail of the case against Vikas Dubey who was gunned down on Friday to initiate a money laundering probe. चलिए देख लेते हैं, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट को देख लेते हैं। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ये एक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है जो देखती है, एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है जो देखती है इकोनॉमिक लॉस को fighting economic crime in India, जो देखती है इकोनॉमिक लॉस जितने हैं उनके ऊपर अपना डिसीजन देती है और इकोनॉमिक क्राइम्स जो हो रहे हैं उन पर भी अपना डिसीजन देती है। इस डायरेक्टरेट को बनाया गया था कहते हैं 1 मई 1956 को इन्फोर्समेंट यूनिट के नाम से इसे बनाया गया था। फिर इसके क्या कहते हैं डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के अंदर ही आता था उस वक्त, लेकिन फिर क्या कहते हैं फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट 1947 के अंदर ये इसमें थोड़ा वायलेशन हुए, क्या कहते हैं एक्सचेंज कंट्रोल लॉस में वायलेशन हुए, उसके हैं उसको हैंडल करने के लिए इसे बनाया गया था। फिर 1957 में क्या कहते हैं 1957 में इसे इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के नाम पे दिया गया।
पहले इसे इन्फोर्समेंट यूनिट इसका नाम रखा गया था। Beside directly recruiting personnel, the director also draw officer from different agency. इसमें क्या कहते हैं, एक डायरेक्टरेट के लिए सिर्फ नहीं आके और भी कई एजेंसीज के इसमें कहते हैं जो ऑफिसर्स होते हैं वो वर्क करते हैं, जैसे custom and central excise, income tax, police, ये सब इसमें ऑफिसर इसके आते हैं डेपुटेशन पे। इसका फंक्शन है जो भी फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स एक्ट के तहत जो लोग फ्यूजिटिव एक्ट्स करते हैं, जो केसेस जिनके ऊपर होते हैं फ्यूजिटिव वाले, जो क्या कहते हैं धांधली वाले, जो इस तरह के मनी लॉन्ड्रिंग इस टाइप के केस जो होते हैं, उनके ऊपर ही अपना डिसीजन देते हैं और चेक करते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं कि किस तरह के ऐसा उन्होंने क्यों किया। और इनके ऊपर एक अलग से कोर्ट भी है, पीएमएलए कोर्ट, क्या कहते हैं जो पीएमएलए कोर्ट है जो सेंट्रल गवर्नमेंट कहते हैं कंसल्टेशन करती है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा, और इसमें वन और मोर सेशन कोर्ट्स बनाई जाती है, ये यही स्पेशल कोर्ट्स को पीएमएलए कोर्ट्स कहा जाता है। अगर कोई भी डिसीजन इसमें फाइनल होता है पीएमएलए कोर्ट में, वो डायरेक्टली फाइल्ड हो जाता है हाई कोर्ट में, उसके लिए और कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपको पिटीशन फाइल नहीं करनी पड़ती, डायरेक्ट कोर्ट में केस चला जाता है। चलिए अगली अगली न्यूज़ आती है, psoriasis drug gets DCGI not for emergency use. कि एक ड्रग है प्रोसोरियासिस, उसको क्या कहते हैं डीसीजीआई जो drug controller general of India है, उसने इसे क्या कहते हैं एक पॉजिटिव वे में ले लिया है कि इमरजेंसी यूज़ के लिए इसे यूज़ किया जा सकता है, ऐसा इस न्यूज़ में बताया गया है। आप सब कमेंट सेक्शन में बताएं कि drug controller general of India है ये कब बनाया गया था, कब इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ है, आप कमेंट सेक्शन बताएं, हमें बहुत अच्छा लगेगा अगर, अगर आप कमेंट करेंगे तो। चलिए अगली न्यूज़ देखते हैं। अगला आता है W H O calls for aggressive action and global solidarity. कि डब्ल्यू एच ओ को पूछा गया है कि जो एग्रेसिव एक्शन उनका है और ग्लोबल सॉलिडारिटी, ये हमारे कॉन्टेक्स्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट आता है डब्ल्यू एच ओ। चलिए डब्ल्यू एच ओ को देख लेते हैं। W H O W H O United Nation की स्पेशल एजेंसी है जो हेल्थ के लिए काम करती है। इसे 1948 में इस्टेब्लिश किया गया था। यही मैंने कमेंट सेक्शन में पूछा था कि कब इसे इस्टेब्लिश किया गया था। अब देखना है किसने किसने सही कमेंट किया है। फिर आता है इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्ज़रलैंड में है। इसके 194 मेंबर स्टेट्स हैं और 150 कंट्री ऑफिसेज हैं और 6 रीजनल ऑफिसेज भी इसके हैं डब्ल्यू एच ओ के। ये एक इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो मेंबर स्टेट्स के साथ मिलके मिनिस्ट्रीज ऑफ हेल्थ जो होती है अलग अलग मेंबर स्टेट्स की, उनके साथ मिलके ये वर्क करती है। क्या कहते हैं इसकी फंक्शनिंग शुरू हुई थी अप्रैल सेवन नाइनटीन फोर्टी एट के द्वारा, इसीलिए इस दिन वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। अप्रैल सेवन वर्ल्ड हेल्थ डे इसीलिए मनाया जाता है इसे। इसके ऑब्जेक्टिव हैं to act as the directing और coordinating authority on the international health work, कि जो एक डायरेक्टिंग और कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी के रूप में वर्क करना जो इंटरनेशनल हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उनके ऊपर। क्या कहते हैं to establish maintain effective collaboration with the United Nation special agency government health profession such others may be deemed appropriate. कि जो यूनाइटेड नेशन के की जो और भी एजेंसी है उनके साथ मिलके क्या कहते हैं जो हेल्थ प्रॉब्लम्स उनको क्योर ढूंढना और उनके लिए वर्क करना।
क्या कहते हैं हेल्थ असेंबली, क्या कहते हैं इसमें जो हेल्थ असेंबली होती है उसमें जो डेलीगेट्स होते हैं वो रिप्रेजेंट क्या कहते हैं मेंबर्स कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। हर मेंबर क्या कहते हैं एक कंट्री को रिप्रेजेंट करता है उस हेल्थ असेंबली में। इसका फंक्शन क्या होता है, ये health assembly determines the policies of the organisation, policies को देखती है जो ऑर्गेनाइजेशन की है। It supervise policies of the organisation, approves the budget. Budget भी देखना कि किसी कहते हैं समय जैसे कोरोना वायरस अभी चल रहा है तो उसमें कितना बजट लोगों को प्रोवाइड करना चाहिए जिससे उन कंट्रीज़ में दिक्कत ना हो। क्या कहते हैं economic and social context in accordance with an agreement between the organisation and United State. कहते हैं ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू एच ओ के बीच में यूनाइटेड नेशन के बीच में एक एग्रीमेंट होता है जिसके तहत ये लोग वर्क करते हैं। अगली न्यूज़ आती है फोसन्स ग्लैंड प्लान्स आईपीओ की जो ग्लैंड फार्मा है majority owned by Chinese pharma major Fosun has filed a draft red herring prospectus with CBI for an initial public offering. जो आईपीओ है वो है, आईपीओ का फुल फॉर्म होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। और दूसरी न्यूज़ है NCLT tells debenture holders to settle dispute with developer citing pandemic. कि एनसीएलटी जो है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, उसने कहा है कि जो डिबेंचर होल्डर्स हैं उनको इस डिस्प्यूट के समय अपने डेवलपर से बात करनी चाहिए और इस पेंडेमिक के समय अपने क्या कहते हैं जो प्रॉब्लम्स आए हैं उसे क्योर करना चाहिए। चलिए देखते हैं एनसीटी को, एनसीएलटी को। एनसीएलटी, एनसीएलटी एक क्वासी, क्वासी जुडिशियल बॉडी है इंडिया की, जो क्या कहते हैं it was, it was form on 1 June, क्या कहते हैं इसे ये बना था 1 जून 2016 को इसे बनाया गया था। ये क्या कहते हैं सेक्शन कंपनीज एक्ट 2003 के तहत जो है सेक्शन 408 उसके तहत इसे बनाया गया था। ये क्या कहते हैं जो, जो जस्टिस इरानी कमेटी है क्या कहते हैं उसके रिकमेंडेशन में से बनाया गया था। Ministry of corporate affairs establish 11 benches of the tribunal कि जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है उसने इसकी 11 बेंचेस बनाई है, जिसकी प्रिंसिपल बेंच न्यू दिल्ली में। इसकी 12 बेंच और हैं जैसे दिल्ली, बेंगलोर, अहमदाबाद, इलाहाबाद, गुवाहाटी, चेन्नई, चंडीगढ़, कोलकाता, मुंबई, जयपुर, कोची, हैदराबाद। एनसीएलटी का फंक्शन क्या क्या है? All the proceedings under the Companies Act such as arbitration, arrangements, compromise, reconstruction, winding up the company will be dispose of the tribunal. ये इन सब चीज़ों को ट्रिब्यूनल देखता है कि जो ये आर्बिट्रेशन, अरेंजमेंट, कॉम्प्रोमाइज़, रिकंस्ट्रक्शन और वाइंडिंग अप हो जाएगी कंपनी भी किसी की भी, तो उसके लिए ये वर्क करता है। It can also take up cases relating to corporation and mismanagement of the country. जब ये मिसमैनेजमेंट किसी भी कंपनी का होता है तो उस पर भी ये अपना वर्क करती है। ये जो अपील अथॉरिटी के खिलाफ केस भी होते हैं जो इंडस्ट्रियल फाइनेंशियल रिकंस्ट्रक्शन के, उस पर भी ये वर्क करती है।
अगली न्यूज़ आती है understanding forest fires and their effect on carbon emission. कि देखना है जैसे हर साल, अब इस साल भी देख लीजिए कई बार फॉरेस्ट फायर्स हो चुकी हैं, कितने लोग, कितनी फॉरेस्ट जल चुकी हैं और कितना ज़्यादा इफेक्ट आया है। पेंडेमिक के समय भी कई, कई बाहर बाहर कंट्रियों में भी, इंडिया में भी क्या कहते हैं कई फॉरेस्ट फायर जली हुई, कई, कई फॉरेस्ट जली हैं। तो इसमें ये बात पूरी इसमें इस न्यूज़ में बताई गई है। जैसे हमने देखा है कि 2003 से 2017 के बीच में लगभग पाँच लाख बीस हज़ार एक आठ सौ इकसठ एक्टिव फॉरेस्ट फायर इवेंट्स हुए हैं, इतने सारे हो चुके हैं 2003 से 2017 के बीच में इतने सारे forest over fifty five forty fifty five fifty four percent of the forest cover in India is expose to occasional fire. कि जो चौवन परसेंट फॉरेस्ट है जो इंडिया में, वो क्या कहते हैं ओकेजनल फायर में यूज़ हो, हो जाती है, ओकेजनल फायर उसमें हो ही जाती है, कभी ना बीच में ना बीच में होती रहती है। इसमें यही बात की गई है। इसमें यह भी कहा गया the normalise burn ratio is an effective burn index commonly use to identify burn regions in large fire zones. जो नॉर्मलाइज बर्न रेशियो है वो बताता है कि जो बर्न रीजन्स में जो है वहाँ पे कितना बर्न हुआ, कितना इफेक्टिवली बर्न हुआ और कितना दिक्कत हो रही है लोगों को, ये सब इसमें बताता है। स्टडीज़ का मानना है कि क्या कहते हैं ये फायर लगती क्यों है। इस स्टडीज़ का मानना है कि जो क्या कहते हैं एवरेज टेम्परेचर और जो मैक्सिमम टेम्परेचर है उसके बीच में और क्या कहते हैं जो प्रेसिपिटेशन है वो डिक्लाइन हो जाता है और क्या कहते हैं जो लैंड यूज़ पैटर्न्स हैं वो भी चेंज हुए हैं, तो इसके कारण इतने ज़्यादा फॉरेस्ट फायर्स होते हैं एशियन कंट्रीज़ में। एशियन कंट्रीज़ में इसलिए इतने ज़्यादा क्या कहते हैं फॉरेस्ट में फायर लगती है, इसलिए इसमें इसमें ये बताया गया है। चलिए देख लेते हैं forest fire, forest prevention, forest fire prevention and management. क्या कहते हैं the area covering 93,270 hectares were affected by forest fire in 2019। 2019 में लगभग तिरानवे हज़ार दो सौ तिहत्तर क्या कहते हैं हेक्टेयर लैंड जो फॉरेस्ट थी वो क्या कहते हैं फॉरेस्ट फायर के कारण दिक्कत में आई। Forest are subject in the concurrent list of the seven schedule. ये फॉरेस्ट फायर जो है वो क्या कहते हैं कंकरेंट लिस्ट में आता है, जो सेवन शेड्यूल जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है उसके अंदर आता है। फॉरेस्ट जो है वो कंकरेंट लिस्ट में आती है जिसपे सेंटर और स्टेट दोनों डिसीजन अपना देती है। National action plan on forest fire, national action plan बनाया गया था फॉरेस्ट फायर के लिए, जिसे 2018 में बनाया गया कि फॉरेस्ट फायर को मिनिमाइज़ करने के लिए, minimise forest fire by informing, enabling and empowering forest rangers communities. कि जो इन्फॉर्म करना क्या कहते हैं जो कम्युनिटीज़ है फॉरेस्ट को बचाती हैं उनको इन्फॉर्म करना और क्या कहते हैं इन तरह के इंसिडेंट जो होते हैं फॉरेस्ट फायर उन सबको रोकने के लिए इसे बनाया गया था। Forest fire prevention and management scheme, एक forest fire prevention and management scheme भी है। क्या कहते हैं ये इसका फंडेड पूरा स्टेट फंड करती है, फॉरेस्ट फायर के लिए वर्क करती है। जो फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्कीम है उसे 2017 में बनाया गया था। इसको क्या कहते हैं जो forest fire prevention and management scheme है उसे इसी फॉरेस्ट मैनेजमेंट स्कीम के को रिप्लेस करके ही लाया गया है।
Funds allocated under the F are according to a centre state cost sharing formula की जो फंड्स प्रोवाइड होते हैं एफ के तहत forest fire prevention scheme management scheme के तहत, तो पूरे centre state costing sharing formula के तहत लाए जाते हैं। Ninety ratio to ten ratio के फंड में आते हैं। जो नॉर्थ ईस्ट और वेस्टर्न हिमालय को प्रोवाइड किए जाते हैं वो इसके तहत लाए जाते हैं। It also provide the state to have flexibility to direct a portion of the national afforestation programme कि कहते हैं डायरेक्ट करता है स्टेट को कि जो नेशनल फॉरेस्ट प्रोग्राम चलते हैं N A P mission for green India, इनकी तरफ वर्क करे, इनको भी फंड प्रोवाइड करे जिससे ये भी फायर प्रोटेक्शन में मदद कर सके। अगली न्यूज़ आती है Assam keelback set spotted for the first time in 129 years. कि असम कीलबैक स्नेक है जो वो 129 ईयर्स में पहली बार देखा गया, 129 साल बाद देखा गया असम कीलबैक स्नेक। एक क्या कहते हैं एक टीम ने क्या कहते हैं रिकॉर्ड किया है 400 प्लांट्स को, 400 प्लांट, 200 क्या कहते हैं बटरफ्लाइज, क्या कहते हैं 25 एम्फीबियन, 44 रेप्टाइल, दो सौ उनतालीस क्या कहते हैं बर्ड्स, 20 मैमल्स, लगभग 20 मैमल्स को इसमें इस टीम ने सर्च किया है और पुराने पुराने समय के जो थे उनको खोजा गया है। चलिए देख लेते हैं असम कील बैक को अलग से हम लोग देख लेते हैं। असम कील बैक, असम कील बैक जो स्नेक है उसकी डिस्कवरी पहले बार हुई थी 1891 में। यह कहते हैं एक 2018 में कहते हैं पोबा रिजर्व फॉरेस्ट जो है वहाँ पे एक टीम गई साइंटिस्ट की, वहाँ पे वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट की है, wild life institute of India की एक टीम गई, उसने क्या कहते हैं अबोर एक्सपेडिशन के लिए वर्क किया था, उसे उसके स्टेप्स को ये कहते हैं ट्रेस कर रहे थे। कहते हैं अबोर एक्सपेडिशन जो है वो क्या कहते हैं ब्रिटिश द्वारा हुआ था 1911 में अबोर एक्सपेडिशन हुआ था, कहते हैं उसके बाद ये पहली बार हुआ है। आसाम कीलबैक जो एक स्नेक है वो सैमुअल पील के द्वारा फाउंड हुआ था, जो एक ब्रिटिशर था, उसने क्या कहते हैं इसे फाउंड किया था आसाम कीलबैक स्नेक को। ये स्नेक बहुत छोटा होता है, लगभग 60 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है और इसमें एक यूनिक जीनस होता है हार्पेट्रियस, जो belonging to smaller group of four species, जो चार स्पीशीज़ को मिलकर इसमें बनता है, यूनिक जीनस इसमें जीन्स होता है। ये कहते हैं it is characterized as data deficient in the international conference union for conservation for nature. ये international union for conservation of nature list के अंदर आता है। जो पोवा फॉरेस्ट है, जो पोवा फॉरेस्ट जहाँ पे ये फाइंड हुआ है असम कीलबैक स्नेक, ये पोवा फॉरेस्ट असम अरुणाचल बॉर्डर पे पाई जाती है। जो असम का असम अरुणाचल बॉर्डर है वहाँ पे ये पोबा रिजर्व फॉरेस्ट है। ये नेशनल हाईवे 15 इससे पास होता है, इस रिजर्व फॉरेस्ट से। चलिए अगले अब आता है शुड कुवैत, शुड कुवैत क्या कहते हैं ड्राफ्ट एक्सपेंडर वरी इंडिया। क्या कहते हैं जो हमने देखा है कि वो कुवैत ने कहा है कि कुवैत की नेशनल असेंबली कहा है कि वो फॉरेनर्स जितने भी हैं लगभग 70% वहाँ पे फॉरेनर रहते हैं। तो वही कहा गया कि जो बाकी कंट्री के लोग हैं उन लोगों को वापस भेजा जाएगा और कुछ परसेंट लोग ही सिर्फ उन गल्फ़ कंट्रीज़ में वर्क कर सकते हैं, गल्फ़ कॉपरेशन काउंसिल कंट्रीज़ में की जो उसमें हुई उसमें उन्होंने ऐसा कहा। उन्होंने कहा कि इंडिया से पंद्रह परसेंट लोग रह सकते हैं और बाकी जो कंट्रीज़ है इजिप्शियन, बांग्लादेशी, फिलीपींस, वहाँ से सिर्फ दस परसेंट मैक्सिमम लोग कुवैत आ सकते हैं वर्क करने के लिए। तो इसमें ये बात की गई। इंपॉर्टेंट आता है जीसीसी। जीसीसी देख लेते हैं। जीसीसी गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, ये कहते हैं छः कंट्रीज़ को की ये काउंसिल है अरेबियन पेनिनसुला की जो है, जैसे Bahrain, Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudi Arabia and United Arab Emirates, इन्हें मिलकर 1981 में इसे बनाया गया था जीसीसी, ये गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल। ये कहते हैं देखती है, प्रमोट करती है economic, security, culture and social cooperation को बढ़ाती इन छः स्टेट्स में। ये जो इसके करंट मेंबर जो हैं वो सब मोनार्कीज में, सब में मोनार्की नहीं है। जैसे तीन में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कतार, कुवैत, बहरीन में, दो में एब्सोल्यूट मोनार्की है सऊदी अरेबिया और ओमान में, और वन में एक में फेडरल मोनार्की है। सब जगह मोनार्की, छहों में मोनार्की सिस्टम है। अगली न्यूज़ आती है जो टाइगर, इंडिया टाइगर सेंसस 2018 sets a Guinness world record. जो 18 का टाइगर का सेंसस है उसने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, क्योंकि इतना ज़्यादा camera trap, world largest camera trap wild life survey, कि इस वर्ल्ड का सबसे बड़ा camera trap wild life survey था, ऐसा इसमें बताया गया है। कि जल्दी देख लेते हैं टाइगर जितने हैं उन टाइगर का सेंसस के बारे में देख लेते हैं। टाइगर सेंसस कि प्राइम मिनिस्टर 2018 में ग्लोबल टाइगर डे जो होता है उसकी आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि ग्लोबल टाइगर डे 2019 कब मनाया गया था, किस डे को मनाया गया था, आप कमेंट सेक्शन बताएं और प्लीज़ ज़रूर बताएं ग्लोबल टाइगर डे कब मनाया गया था। According to result of the tiger census the total counts of tiger, कि जो टाइगर का सेंसस है वो डिक्रीज़ हुआ है दो हज़ार नौ सौ, two thousand nine hundred sixty seven to कहते जो था वो two thousand two hundred twenty six हो चुका है 2014 में, जो लगभग 741 का इंक्रीमेंट हुआ है और क्या कहते हैं काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट है, जो कहते हैं 33% चार साल में बढ़ा है, ऐसा माना गया है। India has achieve the target of doubling the tiger count 4 years ahead of the deadline of 2020, कि टाइगर काउंट का टाइगर काउंट है वो डबल हुआ है, ऐसा इसमें माना गया है। Need for tiger conservation, tigers are at the top of the food chain, कि टाइगर हमेशा फूड चेन के टॉप पे रहते हैं। एक अम्ब्रेला स्पेशीज है जिसको हमेशा बचाने, जो है जिस स्पेशीज को हमेशा बचाने की कोशिश की जाती है। More than 80% of world wild tiger are in India, it's crucial to keep track of their number, कि लगभग 80% जो वर्ल्ड के टाइगर है वो इंडिया में पाए जाते हैं और इसलिए इन्हें बचाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि नहीं तो ये भी इनके भी बीच में खतरा था एक्सटिंक्ट होने का, तो इसे हमें बचाने की ज़रूरत है, ऐसे इसमें बताया गया। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you very much, thank you.